नमस्कार विद्यार्थियों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Yoga Education India में। विद्यार्थियों, आज इस वीडियो के माध्यम से आप मानव शरीर रचना एवं क्रिया विज्ञान के अंतर्गत प्रश्नोत्तर की श्रृंखला पार्ट नंबर 4 देख रहे हैं। इसमें आप उनको मुख्य क्वेश्चनों को जान सकेंगे जो आपके परीक्षा में अति उपयोगी साबित हो सकेंगे और आप स्वयं इन क्वेश्चनों का आंसर देने की कोशिश करना ताकि आपकी अच्छे से तैयारी हो सकेगी। चलिए समझते हैं क्वेश्चन को, उसके बाद उसका ऑप्शन में आंसर देते हैं। सबसे पहले नंबर का क्वेश्चन, प्रश्न नंबर 1, आयोडीन की कमी से मनुष्य में होने वाला रोग कौन सा है? क कुशिंग का रोग, ख क्रिटिनिज्म, ग मधुमेह, घ मेरेस्म। चलिए स्वयं आंसर दीजिए फिर झट से, आपने दे दिया हुआ। क कुशिंग का रोग। नेक्स्ट, इंसुलिन होता है, क्या होता है? क एंजाइम, ख हार्मोन, ग विटामिन, घ ईंधन पदार्थ। स्वयं आंसर दीजिए। ख हार्मोन। नेक्स्ट, मादा लिंग हार्मोन्स को क्या कहते हैं? क एंड्रो एंड्रोजेंस, ख प्रोजेस्ट्रॉन, ग एस्ट्रोजेंस, घ ग्लूकोकार्टिकॉइड्स। आंसर दीजिए झट से। तो मादा लिंग हार्मोन्स को कहते हैं एस्ट्रोजेंस। एस्ट्रोजेंस। नेक्स्ट, एड्रेनालिन बढ़ाता है। एड्रेनालिन क्या बढ़ाता है? क हृदय स्पंदन, ख केवल रक्तदाब, ग ये दोनों, घ इनमें से कोई नहीं। आपने आंसर दे दिया होगा। अब चलिए मैं बताती हूँ। केवल रक्तदाब, ख। नेक्स्ट, कौन सा हार्मोन वृषण द्वारा स्रावित होता है? क प्रोजेस्ट्रॉन, ख टीएसएच, ग टेस्टोस्टेरोन, घ इंसुलिन। झट से आंसर दीजिए आप स्वयं। तो टेस्टोस्टेरोन, ग, एक सेकेंड, ग। नेक्स्ट, आधार उपापचयी दर बीएमआर किसके कारण बन जाता है? क अनुकंपी तंत्रिका तंत्र, ख परानुकंपी तंत्रिका तंत्र, ग थायरॉक्सिन और घ एड्रेनालिन। चलिए झट से आंसर आप स्वयं दीजिए।
आपने सोच लिया होगा कौन सा है। आधार उपापचयी दर किसके कारण बन जाती है? तो एड्रेनालिन का। नेक्स्ट, ऑक्सीटोसिन किसमें सहायता करता है? क अंडोत्सर्ग में, ख भ्रूण का अंतर्रोपण में, ग दुग्ध स्रावण में, घ प्रसव के दौरान। ऑक्सीटोसिन किसमें सहायता करता है? झट से आंसर सोचिए। तो दुग्ध स्रावण में जब बच्चा पैदा होता है उसके बाद माताओं के दुग्ध स्रावण में ये सहायता करता है ऑक्सीटोसिन। चलिए नेक्स्ट समझते हैं। इनमें से कौन सा अंग शरीर की प्रतिरक्षा प्रक्रिया में भाग लेता है, भाग नहीं लेता है? ध्यान देना, नहीं है। इनमें से कौन सा अंग शरीर की प्रतिरक्षा प्रक्रिया में भाग नहीं लेता है? क थाइमस, ग मस्तिष्क, ग प्लीहा, घ लसिका गांठें। झट से आंसर देना। तो ख मस्तिष्क। नेक्स्ट, एंटीबॉडी होते हैं। क एंटीजन को निष्क्रिय करने वाले पदार्थ, जीवाणुओं का भक्षण करने वाले रुधिराणु, ग लाल रुधिराणु, घ रुधिर प्लाज्मा के घटक। जल्दी से आंसर सोचिए। चलिए मैं बताती हूँ। क एंटीजन को निष्क्रिय करने वाले पदार्थ एंटीबॉडी होते हैं। नेक्स्ट, एंटीबॉडीज किसके विरुद्ध लड़ते हैं? ध्यान देना, विरुद्ध शब्द को पकड़ना। वातावरणीय दशाएं, ख विपरीत, ग संक्रमण, घ पोषक पदार्थ। आपने आंसर दे लिया होगा तो ग संक्रमण। नेक्स्ट, हमारे शरीर हम के किस अंग में किन कोशिकाओं द्वारा एंटीबॉडीज बनाए जाते हैं? चलिए आंसर दीजिए। क यकृत में आरबीसी द्वारा, ख टॉन्सिल में डब्ल्यूबीसी द्वारा, ग थाइमस में लिम्फोसाइट्स द्वारा, घ वृक्कों में लिम्फोसाइट्स द्वारा।
जल्दी से आंसर सोचिए। चलिए, ग, थाइमस में लिम्फोसाइट्स द्वारा। नेक्स्ट, एंटीबॉडीज होते हैं क, वसाएं लिपिड्स, ख, प्रोटीन, ग, कार्बोहाइड्रेट कार्बोहाइड्रेट्स, घ, न्यूक्लियोप्रोटीन। एंटीबॉडीज क्या होते हैं? आंसर स्वयं जल्दी से झट से सोचिए। ख, प्रोटीन। नेक्स्ट, श्वेत रुद्राणुओं का कार्य है, क्या कार्य है? श्वेत रुधिराणुओं का कार्य है यानी व्हाइट ब्लड सेल्स। ऑक्सीजन का संवहन, ख, कार्बन डाइऑक्साइड का संवहन, ग, पोषक पदार्थों का संवहन, घ, शरीर की रोगाणुओं से सुरक्षा। तो आपने इसका आंसर समझ लिया होगा तुरंत। चलिए, ख, शरीर की रोगाणुओं से सुरक्षा। नेक्स्ट, एंटीजेंस किस बड़े अणु को अणु हो सकते हैं? एंटीजेंस किसके बड़े अणु हो सकते हैं? क, लाइपोप्रोटीन, ख, प्रोटीन्स, ग, कार्बोहाइड्रेट्स, घ, या सभी के। एंटीजेंस किसके बड़े अणु हो सकते हैं? लाइपोप्रोटीन के, कि प्रोटीन्स के, कि कार्बोहाइड्रेट्स के, कि सभी के हो सकते हैं? आपने आंसर सोच लिया होगा। चलिए, सभी के। नेक्स्ट, शरीर की प्रतिरक्षा प्रक्रिया में प्राथमिक योगदान करने वाली कोशिकाएं हैं, कौन सी हैं? ध्यान देना, शरीर की प्रतिरक्षा प्रक्रिया में और कैसा योगदान? प्राथमिक योगदान करने वाली कोशिकाएं कौन सी हैं? क, लाल रुधिराणु रुधिर अणु, ख, थ्रोम्बोसाइट्स, ग, यूसिनोफिल्स, घ, लिम्फोसाइट्स। जल्दी से आंसर दीजिए। तो घ, लिम्फोसाइट्स। नेक्स्ट, मनुष्य में कोहनी की संधि हो, होती है, क्या होती है? कौन सी होती है? क, विसर्पी, ख, कब्जा, ग, कंदुखलिका, घ, धुराग्र। आप आंसर दीजिए। ख, कब्जा। नेक्स्ट, लंबी हड्डियों के सिरों पर स्थित लचीली रचनाएं होती हैं, कौन सी होती हैं? क, कंडराएं, ख, पेशियां, ग, स्नायु, घ, उपास्थियां।
आपने आंसर दे लिया होगा तो घ उपास्थियाँ। नेक्स्ट, श्रोणि मेखला के साथ फीमर की संधि का जोड़ कहलाता है, क्या कहलाता है? धुराग्र, ख सैंडल, ग कब्जा, घ कंदुखलिका। ध्यान देना, श्रोणि मेखला के साथ फीमर की संधि के जोड़ के विषय में पूछा गया है तो धुराग्र है, सैंडल है, कब्जा है या कंदुक खलिका। चलिए आंसर दीजिए। ख कंदुक खलिका। नेक्स्ट, मनुष्य में ग्रीवा कशेरुकाओं की संख्या होती है, कितनी होती है? नाइन, टेन, ट्वेल्व या सेवन। आंसर दीजिए आप, आपने दे दिया होगा तो घ सेवन। मनुष्य की पसलियाँ किसकी सुरक्षा करती हैं? क हृदय की, ख फेफड़ों की, ग हृदय एवं फेफड़ों की, घ आमाशय की। आंसर जल्दी से दीजिए। ग हृदय एवं फेफड़ों की। नेक्स्ट, मानव के चेहरे में कितनी अस्थियां पाई जाती हैं? Twelve, fifteen, fourteen, seven. Answer आपने दे दिया होगा ग फोर्टीन। नेक्स्ट, हड्डी में कौन सा लवण सबसे अधिक होता है? Magnesium chloride, calcium carbonate, sodium chloride, calcium phosphate. Answer दीजिए झट से। हड्डी में कौन सा लवण सबसे अधिक होता है? आपने आंसर दे दिया होगा तो ख कैल्शियम कार्बोनेट। नेक्स्ट, मनुष्य में सबसे दृढ़ पेशियां होती हैं, कौन सी होती हैं? मनुष्य में सबसे दृढ़ पेशियां कौन सी होती हैं? क हाथों की, ख जबड़ों की, ग जांघों की, घ पीठ की। आंसर जल्दी दीजिए। ख जबड़ों की। नेक्स्ट, रेखित पेशी तंतुओं की प्रमुख प्रोटीन्स हैं। क मायोसिन एवं एक्टिन, ख मायोसिन एवं ट्रोपोनिन, ग एक्टिन एवं ट्रोपोमायोसिन, घ एक्टिन एवं ट्रोपोनिन। चलिए जल्दी से आंसर दीजिए।
आपने आंसर दे दिया होगा क, मायोसिन एवं एक्टिन। नेक्स्ट, सिनेप्सिस किसके बीच होता है? क, तंत्रिका एवं पेशी, ख, तंत्रिका एवं दूसरी तंत्रिका, ग, तंत्रिका तंत्र एवं न्यूरॉन्स, घ, तंत्रिका तंत्र एवं अन्य तंत्रिका तंतु। आप आंसर जल्दी से दीजिए। आपने सोच लिया होगा। तंत्रिका तंत्र एवं न्यूरॉन्स, ग। तो विद्यार्थियों, आपने बहुत अच्छे समझ लिया होगा। जहाँ कहीं ना समझ में आए कमेंट बॉक्स में शेयर करना, आपको मैं दोबारा समझा दूंगी। स्वयं देखना, दूसरों को भी जरूर शेयर करना। और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करना, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना। धन्यवाद विद्यार्थियों।